आपके पास nokia c32 है, 22 है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे digital wellbeing and parental control का जो भी डेटा है वो आप कैसे मैनेज कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं फ़ोन से। जो भी आपकी एक्टिविटी है ना उसको कंट्रोल करने के लिए आप सेटिंग पे जाएंगे और digital wellbeing पे क्लिक कर लेंगे। इस टाइप से ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सेटिंग को आपने थ-, अ, इतनी देर चलाया, क्लॉक इधर और अदर एप्लीकेशन, और 20 बार अनलॉक किया, 30 नोटिफिकेशन आए, इस टाइप से पूरा डैशबोर्ड खुल जाता है, ठीक है। और डैशबोर्ड पे जाएंगे तो देख सकते हैं 33 मिनट तो मैंने सिर्फ सेटिंग को यूज़ किया, 3 मिनट क्लॉक को, 1 मिनट गूगल, इस टाइप से ऑप्शन आ रहे हैं ना जो। अब ये पूरा डेटा मैं रिमूव करना चाहती हूँ तो इसके लिए आप 3 डॉट पे जाएंगे, मैनेज योर डेटा, इसके बाद यहाँ पे इस टाइप से ऑप्शन आएगा और इसके बाद यहाँ पे डेली फ़ोन यूसेज पे मैं इसको टर्न ऑफ कर लूँगी। इसके बाद यहाँ पे digital wellbeing को टर्न ऑफ कर लेना है, बैक कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पे बैक करेंगे तो इस टाइप से ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। तो digital wellbeing इस टाइप से आप कंट्रोल कर सकते हैं, टर्न ऑफ कर सकते हैं। इसका डेटा ऑन करना है तो जैसे जैसे ऑफ कराया तो वैसे वैसे ऑन कर लेंगे। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।